दोस्तों, जब भी EV की बात की जाती है तो हमेशा दो ही चीजें आपके सामने पॉजिटिव आएंगी। पहला कि भाई EV में running cost काफी कम है, इनिशियल थोड़ा देना पड़ेगा लेकिन लॉन्ग टर्म में बच जाएगा पैसा। और दूसरी बात कि एनवायरमेंटली काफी ज्यादा फ्रेंडली है। अब एनवायरमेंटली फ्रेंडली कितनी है वो सभी लोगों के अलग अलग कैलकुलेशंस है। इलेक्ट्रिसिटी बनाने में अलग पॉल्यूशन हो रहा है, इसके पार्ट्स बनाने में अलग पॉल्यूशन हो रहा है, बैटरी का अलग प्रॉब्लम है, वो सारी चीजें हम किसी और वीडियो में अच्छे से कैलकुलेट करेंगे। लेकिन running cost नाप के आज ये तो पता लगा लेंगे हम कि भाई कितने समय में आपकी इनिशियल cost जो है वापस आ जाती है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Tata Curvv की, क्योंकि यहाँ पर Petrol, Diesel और EV तीनों ही वेरिएंट्स अवेलेबल है। वैसे दो प्रकार के Petrol इंजन यहाँ पर आते हैं, लेकिन हाइपेरियन पे जाना थोड़ा मुश्किल है, वो बहुत ज्यादा महंगी गाड़ी है, जीडीआई इंजन जो होता है, तो हम बेसिक वेरिएंट इसका लेंगे। तीनों गाड़ियों के बेसिक ऑटोमेटिक वेरिएंट लेंगे और जानेंगे कि कौन सी चीपेस्ट आपको पड़ती है, इनिशियल प्लस running cost मिला करके। तो यहाँ पर सबसे पहली गाड़ी जो है मैं Petrol की आपको बताता हूँ, Curvv की होगी pure plus automatic Revotron engine वाली, 1.2 लीटर का रिवोट्रॉन टर्बोचार्ज इंजन है जो कि आपको बहुत अच्छी पावर एंड टॉर्क निकाल कर देता है। इस गाड़ी का प्राइस आपको पड़ेगा ऑन रोड चौदह लाख पचासी हजार रुपए पुणे के हिसाब से आज के समय में, अगर आज खरीदने जाते हो। वहीं अगर आप इसका Diesel इंजन लेना चाहते हो तो आपको प्योर प्लस में ही ऑटोमेटिक वाला क्रायो, क्रायोजेट इंजन मिल जाएगा। ये इंजन 1.5 लीटर का है, सोलह लाख अट्ठासी हजार रुपए में गाड़ी आप खरीद सकते हो ऑन रोड। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई आपने इंश्योरेंस cost नहीं लिया, आपने ये cost नहीं ली, तो भाई ऑन रोड में ex showroom plus insurance plus RTO tax सारी चीजें मिल जाती हैं, इसलिए हम यहाँ पर ऑन रोड ले रहे हैं ताकि कहीं पर भी प्रॉब्लम आपको ना आए। अब ये सिटी वाइज या, अ, स्टेट वाइज थोड़ा बहुत डिफर कर सकता है, एक्स शोरूम डिफर नहीं करेगा, ऑन रोड प्राइस थोड़ा बहुत डिफर करेगा, पांच दस हजार का फर्क आपको मिलेगा। EV अगर लेने जाओगे तो बेसिक EV जो है क्रिएटिव 45 आपको मिलेगी अठारह लाख सत्तावन हजार रुपए ऑन रोड प्राइस पर, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं डिफरेंस देखूं तो Petrol के मुकाबले आपने Diesel के लिए दो लाख तीन हजार रुपए ज्यादा दिए सेम वेरिएंट के लिए, और अगर आप EV की बात करोगे तो आपने तीन लाख बहत्तर हजार रुपए ज्यादा दिए हैं Petrol के मुकाबले। अब ये cost जो आप एक्स्ट्रा अपफ्रंट दे रहे हैं वो कितने समय में रिकवर होगी उसकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम फ्यूल cost पकड़ेंगे। अब हाल फिलहाल में अगर मैं cost देखूं Petrol की तो पुणे के अंदर एक सौ चार रुपए प्रति लीटर है, अगर Diesel की बात करूं तो इक्यानवे रुपए प्रति लीटर के आसपास है, और अगर मैं EV की बात करूं तो यहां पर दस रुपए पर यूनिट के हिसाब से बिजली अभी लग रही है। अब अगर मैं कन्वर्ट करूं कि भैया अगले पांच सालों में क्या होगा, तो हो सकता है पांचवा साल जो हमारा दो हज़ार उनतीस तब तक Petrol की प्राइस डेढ़ सौ रुपए हो जाए। अब बीच में फ्लक्चुएशन जो चलेगा तो हमने एक एवरेज cost निकाली कि भाई पांच साल की एवरेज cost होगी लगभग एक सौ बीस रुपए के आसपास Petrol की। यही cost मैं सौ रुपए Diesel की पकड़ लेता हूं, क्योंकि आगे समय में ये होने वाला है कि भाई Diesel गाड़ियां बंद हो जाएगी, दो हज़ार सत्ताईस के समय में होने वाला है कि भाई Diesel गाड़ियों को मैन्युफैक्चरिंग बंद कर देगी सरकार, अभी तो कई जगह पर कर दिया, तो हो सकता है Petrol के दाम उतने ज्यादा ना भी बढ़े, बट फिलहाल हम एक एवरेज cost ले रहे हैं सौ रुपए पर लीटर वाली। और EV में यूनिट्स बढ़ सकती है, बारह रुपए पर यूनिट हो सकता है, उससे ज्यादा महंगी भी हो सकती, और ये भी हो सकता है कि EV पे बहुत ज्यादा चार्जेस भी लगाए, लेकिन क्योंकि EV वालों को खुश रखना है और पांच साल में कितनी रिकवरी है वो देखना, तो हमने बारह रुपए पर यूनिट पकड़ा, हम सेफ साइड चल रहे हैं। अब mileage की बात कर लेते हैं, तभी हम पर किलोमीटर cost निकाल पाएंगे। तो अगर मैं Petrol की बात करूं, Curvv ev का जितना भी मैंने देखा है अभी तक, जितने भी, लोगों ने खरीदी है, जितने लोग शेयर कर रहे हैं कि भाई मुझे mileage ये मिला वो मिला, तो कुछ बोलते हैं मुझे बारह तेरह का या दस ग्यारह का मिल पाता है सिटी के अंदर, और जब हाईवे जाता हूँ तो सोलह सत्रह का मिल पाता है। वैसे कंपनी ने सत्रह क्लेम कर रखा है, लेकिन एवरेज जो है वो लगभग थर्टीन किलोमीटर पर लीटर पर आ रहा है। इस हिसाब से एवरेज cost पर किलोमीटर जो हो जाती है वो हो जाती है आपकी नौ रुपए तेईस पैसे। ये भी मैं बता दूं लोगों की अगर आप सही से मेंटेनेंस करते हो गाड़ी का तो ही ये एवरेज जो है आपको मिल रहा है mileage का वो सही से मिलता रहेगा, वरना और कम हो जाएगा। तो जो मेंटेनेंस cost है ये हमें जोड़नी होगी, जो कि लगभग चालीस हजार के आसपास आएगी अगले पांच सालों में। बहुत सारे लोग बोलेंगे इतनी कौन सी सस्ती गाड़ी मेंटेन हो जाती है। भाई बहुत सारे अलग अलग पार्ट जुड़ सकते हैं, ये हो सकता है, हो सकता है, लेकिन वो सभी वेरिएंट में हो सकता है। लेकिन जो बेसिक cost है कि भाई आपको हर बार जो servicing करानी ही है, आपको हर बार सर्विस सेंटर ले जाना ही है, ऑयल चेंज वगैरह करवाना है, तो उसके लिए लगभग चालीस पैंतालीस हजार का खर्चा आता है। तो हमने यहाँ पर चालीस हजार रुपये वो पकड़ लिया। अगला है Diesel. अब Diesel का जो एवरेज mileage है वो लगभग सत्रह किलोमीटर पर लीटर आता है, आप सिटी और हाईवे मिलाकर देखें तो, क्योंकि कंपनी तो क्लेम कर रही है कुछ भी, लेकिन जब आप रियल टाइम देखते हैं तो mileage काफी कम मिलता है। सिटी में बहुत बार ट्रैफिक में खड़ा होना था बहुत होता है, तो लगभग सत्रह किलोमीटर पर लीटर का mileage निकाल पाती है Diesel वाली अपनी Curvv अपने डेढ़ लीटर के इंजन के साथ। तो एवरेज cost जो हुआ वो लगभग पांच रुपए अट्ठासी पैसे के आसपास आता है, सत्रह किलोमीटर चल रही है सौ रुपए में। तो अब बात करें EV की, तो भाई Curvv ev जो है बहुत अच्छा आपको रेंज प्रोवाइड करती है। इसका जो क्लेम्ड रेंज है वो 502 किलोमीटर से पाँच सौ चौरासी किलोमीटर के आसपास है। 502 वो भी 45 वाट के लिए। हमने जो लिया बेसिक वेरिएंट लिया तो 45 किलोवाट आवर की बैटरी यहाँ पर है, जो आपको लगभग 502 का क्लेम देती है, और चल चल के गाड़ी 350 किलोमीटर चल पाती है मैक्सिमम, वो भी अगर आप अच्छे से इको मोड वगैरह पे चलाने चाह रहे हो तो 350 किलोमीटर चल जाएगी एक चार्ज में। अब 45 किलोवाट आवर की बैटरी है तो लगभग आपको चार सौ पचास रुपए लग रहे हैं 350 किलोमीटर चलने के लिए, जिसका मतलब हुआ कि आपने एक रुपए चौवन पैसे दिए हैं पर किलोमीटर। अब यहां पर हमें cost पता चल गई। EV बेशक बहुत सस्ती पड़ रही है, लेकिन अब जो आपने तीन लाख बहत्तर हजार रुपए ज्यादा दिए थे या Diesel के लिए आपने दो लाख तीन हजार रुपए ज्यादा दिए थे, वो कितने सालों में रिकवर होंगे या वो कितना ज्यादा महंगा पड़ रहा है अगले पांच सालों में, आपको वो देख लेते हैं। आगे हम रीसेल की भी बात करेंगे, तो वीडियो के में बने रहिए और लाइक सब्सक्राइब भी कर डालिए। अब डिपेंड ये करता है कि आप कितना चलते हैं। जो लोग बहुत ज्यादा चलते हैं ना उनके लिए कोई cost मायने रखती है, क्योंकि वो इनिशियल cost कभी भी निकाल सकते हैं। लेकिन जो कम चलते हैं, जैसे घर में खड़ी रहे, मेरे घर में गाड़ी लेनी थी, मुझे पता था कम चल रहा है तो मैंने बोला Petrol लेंगे, क्योंकि Diesel पे ज्यादा पैसे खर्च करके क्या मतलब है। एक तो Diesel गाड़ी ज्यादा देर खड़ी रहेगी तो फिर मेंटेनेंस का प्रॉब्लम भी जाएगा और cost मेरी निकल नहीं रही है उससे। तो ये कैलकुलेशन करना होता है क्या कि भाई मान के चलिए आप थाउजेंड किलोमीटर पर मंथ चलते हैं। हम यहाँ पर तीन प्रकार की कैटेगरी लेते हैं, एक जो नॉर्मल से चलते हैं, दूसरा जो कम चलते हैं बहुत ज्यादा, और एक जो बहुत ज्यादा ही गाड़ी चलाते हैं। तो थाउजेंड किलोमीटर वाले जो नॉर्मल वाले हो गए, ये इंसान थाउजेंड किलोमीटर पर मंथ चल रहा है, मतलब अगले पांच सालों में चलेगा साठ हजार किलोमीटर, बारह हजार पर ईयर, तो बारह पंचे साठ हजार किलोमीटर। तो साठ हजार किलोमीटर के लिए नौ रुपए तेईस पैसे पर किलोमीटर के हिसाब से इन्होंने कितने रुपए खर्च किए, पांच लाख तिरपन हजार आठ सौ रुपए इन्होंने खर्च किए। वहीं अगर Diesel वाले की बात करो तो साठ हजार किलोमीटर के लिए उन्होंने पांच रुपए अट्ठासी पैसे के हिसाब से खर्च किए तीन लाख पचहत्तर हजार रुपए। और वहीं EV की बात करोगे तो सिर्फ बयानवे हजार चार सौ रुपए इनको खर्च करने पड़े।
अगले पांच सालों में, अगर ये पर मंथ एक हज़ार किलोमीटर चलते हैं, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट ऑफ ओनरशिप क्या हुई भाई? आपने इनिशियली कुछ पैसे दिए थे, उसके बाद आपने ये Petrol भी डलवाया, उसके बाद आपने सर्विसिंग कराई चालीस हज़ार रुपए की। Diesel के मामले में थोड़ी महंगी पड़ जाती है, पैंतालीस हज़ार रुपए लग जाते हैं, और EV के मामले में सर्विस cost थोड़ी सी कम हो जाती है, लगभग तीस हज़ार के आसपास में पांच साल की सर्विसिंग हो जाती है। तो total cost of ownership for petrol vehicle क्या है? ये रही बीस लाख अठहत्तर हजार रुपए, ठीक है। Total cost of ownership for diesel vehicle क्या हुआ? इक्कीस लाख आठ हजार रुपए। और total cost of ownership for EV vehicle क्या हुआ? उन्नीस लाख उनासी हजार चार सौ रुपए। तो अगर आपने आज के समय में EV ली, थाउजेंड किलोमीटर पर मंथ चलाते हैं आप, तो आपने कितने रुपए बचाए? Petrol के मुकाबले आपने बचाए निन्यानवे हजार चार सौ रुपए। पांच साल में अच्छी सेविंग कर ली भाई आपने एक लाख की। अगर आप Diesel सोच रहे थे और आपने EV पे स्विच किया है तो आपने बचाया Diesel के मुकाबले एक लाख अट्ठाईस हजार छह सौ रुपए। Diesel Petrol में उतना ज्यादा फर्क नहीं है। लेकिन यहां पर एक बात आती है कि भाई आपने खोया क्या? आपको रेंज की एंग्जाइटी हुई, आपकी बीच में जो बैटरी डिग्रेडेशन है वो आपने नहीं सोचा है। मैंने तीन सौ पचास किलोमीटर ले लिया कि भाई अगले पांच साल तक सिमिलर ही रेंज रहेगी, बट बैटरी डिग्रेड होगी, उसकी रेंज कम होगी, बैटरी के सेल्स रिप्लेसमेंट होगा, उसका खर्चा आपको नहीं उठाना, बिल्कुल नहीं उठाना है, कंपनी खुद लेगी। लेकिन जो डिग्रेड हुई है, क्या आपके पास हमेशा टाइम है कि आप हर बार जाकर के वो करवा लोगे? उसका भी एक थ्रेशोल्ड होगा कि भाई इस इतना खराब हो जाएगी उसके बाद ही हम चेंज करेंगे। तो ये सारी परेशानी आपको लेनी है। इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो रहा है लेकिन गाड़ी फास्ट चार्ज नहीं हो रही है, हर बार फास्ट चार्ज करोगे तो आपको खर्चा ज्यादा लगता है, ये भी समझिए। आप सोच रहे हो कि भाई एक ही घंटा तो लगता है चार्ज करने का, तो ऐसा नहीं है, आपको फिर पैसे भी तो ज्यादा देने हैं। ये cost तभी अप्लाई होगी जब आप घर पे ही चार्ज कर रहे हो, सिर्फ कभी आपने बाहर चार्ज नहीं किया है, तभी अप्लाई होगा, तब आप जो है निन्यानवे हजार चार सौ रुपए बचा पाओगे पांच साल में। तो बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं कि भाई हाँ बिल्कुल सही करते हो आप लोग कि तीन लाख बहत्तर हजार रुपए अगर मैंने कहीं एफडी करा ली होती क्या, या फिर मैंने कहीं इन्वेस्ट कर दिए होते तो उतने निकाल कर दे देते और मैं रेंज एंजाइटी से बच जाता, मैं अच्छी गाड़ी चला पाता, मुझे परेशानी नहीं होती कि भाई मुझे रात भर चार्ज करनी है, ये नहीं पता होता कि भाई कहाँ पर मैं एक घंटे खड़ा रहूंगा। और लंबे सफर, लेट से आठ सौ किलोमीटर जाना है तो मुझे टेंशन नहीं होता कि बीच में खड़ा रख करके मुझे बहुत बड़ा हॉल्ट लेना पड़ेगा, मैं आठ सौ दस हज़ार किलोमीटर का सफर भी कर सकता हूँ, Diesel में भी Petrol में भी। खैर बात उनकी करते हैं जो सिर्फ पाँच सौ किलोमीटर चलाते हैं। तो अगर आप पाँच सौ किलोमीटर पर मंथ चलते हैं, मतलब आप एक साल में छह हज़ार किलोमीटर चलते हैं, तो आप पांच साल में तीस हज़ार किलोमीटर चलेंगे और नौ रुपये तेईस पैसे के हिसाब से आपकी टोटल कॉस्ट ऑफ Petrol हो जाएगी दो लाख छिहत्तर हजार नौ सौ रुपए। इसका मतलब टोटल कॉस्ट ऑफ ओनरशिप जो है वो हो जाएगी अठारह लाख एक हजार नौ सौ रुपए। वहीं अगर Diesel की बात करोगे तो पांच रुपए अट्ठासी पैसे पर किलोमीटर के हिसाब से तीस हजार का जो बजट निकला वो निकला एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ रुपए। तो total cost of ownership for diesel vehicle हो गई पांच सौ रुपए पर मंथ के हिसाब से उन्नीस लाख नौ हजार चार सौ रुपए। और अगर आपने EV खरीदी होती तो आपको छियालीस हजार दो सौ रुपए देने होते सिर्फ तीस हजार किलोमीटर के लिए, तो टोटल कॉस्ट ऑफ ओनरशिप हो जाती उन्नीस लाख तैंतीस हजार दो सौ रुपए। तो यहां पर आपको साफ नजर आ रहा है कि आपने लगभग एक लाख बत्तीस हजार रुपए Petrol के मुकाबले ज्यादा ही दे दिए EV में, वो पैसा नहीं निकला। और दो तीन साल चलाओगे तो शायद रिकवर हो जाएगा। तो कम चला के फायदा नहीं हुआ, moderate चलाकर फायदा नहीं हुआ, तो फायदा होगा कब EV में? तो अभी हम बोलते हैं कि भाई हम भयंकर चलाते हैं, लोग बोलते हैं EV आएगी तो चलेगी भी ज्यादा, लोग बोलते हैं कि भाई EV है तो पता है running cost कम है, तो भाई मैं अगर पचास किलोमीटर बाइक से जाने वाला था मैं EV से चला जाऊंगा, ऑब्वियसली जाओगे, अच्छा है। तो दो हज़ार किलोमीटर आप पर मंथ चल रहे हो, ठीक है। अब आप दो हज़ार किलोमीटर पर मंथ चल रहे हो तो आपने टोटल पाँच साल में चला एक लाख बीस हज़ार किलोमीटर। तो भाई एक लाख बीस हज़ार चलाने के लिए नौ रुपये तेईस पैसे के हिसाब से आपका खर्चा आया ग्यारह लाख सात हज़ार छह सौ रुपये Petrol का। Diesel में आपका खर्चा आया सात लाख पाँच हज़ार छह सौ रुपये का और EV में आपका खर्चा आया एक लाख चौरासी हज़ार आठ सौ रुपये का। तो टोटल कॉस्ट ऑफ Ownership कितनी हुई Petrol गाड़ी के लिए? छब्बीस लाख बत्तीस हज़ार छह सौ, Diesel के लिए चौबीस लाख अड़तीस हज़ार छह सौ और EV के लिए बीस लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ। तो यहाँ पर आपको सीधा सीधा दिख रहा है कि भाई लगभग छह लाख रुपए मैंने Petrol के मुकाबले बचा लिए और Diesel के मुकाबले मैंने सवा चार लाख रुपए बचा लिए हैं। पर मेरा क्वेश्चन ये है कि जब आप बोल रहे हो कि आप महीने में दो दो हज़ार किलोमीटर चलोगे, क्या आपकी गाड़ी उतनी रेंज देगी? एक बार में साढ़े तीन सौ किलोमीटर चलती है, आप लंबे सफर नहीं कर सकते हो, आप करना है तो आप रुक रुक के करोगे। वैसे कर सकते हो, प्रदीप जी ने बहुत अच्छे से समझाया था हमें कि वो कैसे बेंगलोर से पुणे आए थे और कैसे लंबे सफर कर रहे हैं। बट क्या आप उतनी हॉल्टिंग करना चाहते हो? क्या आपको एंग्जाइटी नहीं होगी? क्या आप घर पे ही चार्ज करने वाले हो? क्या आप कभी बाहर चार्ज नहीं करने वाले हो? ऑब्वियस है जब आप लंबा सफर करोगे तो आपको Petrol पंप पे चार्ज करना होगा, जहां पर आपको cost ज्यादा लगने वाली है। और दूसरा, मेरे दोस्त के पास EV गाड़ी है, तो अगर उनको एक लंबा स्ट्रेच करना होता तो उन्हें पता होता कि भाई रेंज इतनी है तो मैं इतनी स्पीड में चलूँ, इको मोड पे अस्सी से नीचे पचास साठ सत्तर पचास साठ सत्तर चलूंगा तो रेंज अच्छी मिलेगी और मैं पहुंच पाऊंगा। तो यहाँ पर जो फीलिंग होती है ना कि मैं गाड़ी चलाना चाहता हूँ या मुझे जल्दी पहुंचना है, वो आप कभी भी नहीं कर सकते हो। रश में आप नहीं जा सकते हो, आपको हमेशा सोच समझ कर चलना होगा कि स्लो चलूंगा तो रेंज बराबर मिलेगी। खैर खैर पैसा बच रहा है तब तक ठीक है। अगर आप ये वो तीन लाख बहत्तर हज़ार लगाते तो पाँच साल में शायद छः लाख नहीं होते, या हो भी जाते, आपकी बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है तो। तो यहाँ पर दिख रहा है हमें साफ साफ कि भाई आपके पैसे बच जाते हैं। पर रीसेल वैल्यू का क्या, क्या आपकी गाड़ी उतना अच्छा रीसेल निकाल पाएगी? Petrol के केस में हमने हमेशा देखा है कि भाई गाड़ी की कीमत आधी हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मेंटेनेंस अच्छा तो शायद थोड़े ज़्यादा में बिक जाएगी, बट रीसेल ठीक ठाक सी मिल जाएगी क्योंकि इंजन की उम्र जो है पंद्रह साल की है। अगर आप Diesel की बात करोगे तो हाँ अभी थोड़ा सा शंका में है, लेकिन ये तो सोचा जा रहा था दो साल पहले भी कि Diesel के प्राइसेस घट जाएंगे, Diesel गाड़ी के प्राइसेस घट जाएंगे, बट अभी तक रीसेल पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। इवन आप बोल रहे हो सत्ताईस में Diesel इंजन बंद कर दिए जाएंगे, ये हो जाएगा, बट हाइड्रोजन फ्यूल आने वाला है, वो भी इंजन पे काम करता है, तो पता नहीं क्या होगा। बट पाँच साल बाद Diesel इंजन के भी अच्छे खासे दाम आपको मिलने वाले हैं। EV में थोड़ी सी शंका ज़रूर होती है क्योंकि वही बात आती है कि बैटरी जो है फुली रिप्लेस करा के दोगे तो सामने वाला खरीदना चाहेगा। जैसे मोबाइल फ़ोन्स होते हैं आज के समय में कि आपकी बैटरी हेल्थ बहुत कम है भाई तो मैं कम में खरीदूंगा, बैटरी रिप्लेस कर दो, उसके बाद भी उतनी वैल्यू नहीं मिल पाती। कार के मामले में इलेक्ट्रिक कार तो लगभग सिमिलर सा रहेगा, पावर ट्रेन कैसे काम कर रहा है, कि आपकी मोटर क्या आपकी बैटरी बराबर उसी तरीके से काम कर रही है या घिस गई है या फिर उतनी रेंज मिल पा रही नहीं मिल पा रही है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा होने वाली है। तो रीसेल पाँच साल में काफ़ी हद तक कम होने वाली है। वैसे मैं EV की इतनी बुराई नहीं कर रहा हूँ, मेरे हिसाब से जो लॉजिक बैठ रहा है वो ये है कि भाई मैं Petrol गाड़ी लूँगा, मैं हमेशा उसी की तरफ जो है रहा हूँ। और जितने EV के लोग मुझे मिले हैं और मेरे साथ ऐसे लोगों ने भी वीडियोस बनाए हैं, आप देख सकते हो यश भाई ने वीडियो बनाए थे जिनके बारे में दो EV है, उन्होंने अभी टियागो EV खरीदी थी, पहले उनके पास और भी ई टू थी, उन्होंने डिग्रेडेशन की साफ साफ खुल के बात करी थी कि भाई गाड़ी की रेंज मुझे इतनी बताई गई थी, दो साल बाद इतनी आधी हो गई थी रेंज, उसके बाद भी उन्होंने टियागो खरीदी, लेकिन उनके घर में और भी बहुत सारी Petrol गाड़ियाँ थी, तो वो एक अलग जोन हो गया। उन्होंने साफ बोला था अगर आपकी सेकेंडरी गाड़ी EV है तो आप सोच सकते हो, अगर आपकी प्राइमरी गाड़ी EV है तो फिर थोड़ा सा स्केची है कि खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। बहुत सारे लोग कमेंट में मुझे लिखे हैं कि भाई हाइब्रिड पर भी वीडियो बनाओ। दोस्तों एक तो पहली बात है कि वो सस्ते में हाइब्रिड आती नहीं है, सारी गाड़ियां महंगी है, और हाइब्रिड और Diesel के लगभग जो प्राइस इनिशियल cost होती है ना लगभग सिमिलर सी हो जाती है, दो लाख रुपए सवा दो लाख रुपए एक्स्ट्रा आपको पे करने होते हैं इनिशियली, और mileage भी लगभग सिमिलर सा होता है, तो वो उतना ही पैसा निकाल पाती है जितना Diesel निकाल पाती है। तो वो cost इवैल्यूएशन भी कभी मैं करूंगा, मैं भी ग्रैंड विटारा के साथ करूंगा। आप चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना ग्रैंड विटारा या, या हाई राइडर क्या चाहिए आपको, तो हम कोशिश करेंगे समझने की भाई कितने समय में वो पैसा रिकवर होता है, क्या हाइब्रिड सही है कि फिर हम और वेट करें हाइड्रोजन फ्यूल के लिए। फिलहाल इस वीडियो से अगर आपको जानकारी सही मिली है तो कमेंट सेक्शन में लिखना, वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, और कौन सी गाड़ी के साथ आप cost Analysis चाहते हैं वो भी मुझे लिखकर जरूर भेजिए। Thank you.